Good morning. It's August 21st, 2021.
सुप्रभात 21 अगस्त 2021 है।
Special day for me and my wife. It's our anniversary.
ये मेरे और मेरे पत्नी के लिए एक विशेष दिन है।
Uh, we've been married 39 years.
हमारी शादी की सालगिरह है।
Praise the Lord. It has been a, a wonderful 39 years serving Jesus Christ, following this message and hearing this word all our entire married life.
हमारी शादी को उनचालीस साल हो चुका है। यहोवा की स्तुति हो। ये एक अद्भुत उनचालीस साल रहा है। यीशु मसीह इस संदेश का पालन करते हुए और इस वचन को हमारे पूरे विवाहित जीवन में सुनते हुए प्रभु की स्तुति हो।
Praise the Lord. Here is Brother Branham uh, from the Seed Russia.
यह भाई ब्रैनम है। भूसी गेहूँ के साथ वारिस नहीं हो सकती से। अब इश्माइल इसहाक के साथ वारिस नहीं हो सकता था, क्योंकि किसी को थोड़ा संदेह था, बस थोड़ा सा संदेह था। यह एक बच्चा था, यह अभी भी इब्राहिम का वंश था, लेकिन इसलिए परमेश्वर का सिद्ध तरीका नहीं था। इश्माइल, अब मैं यहाँ अधिक समय व्यतीत नहीं कर सकता था, परंतु मैं आशा करता हूँ कि पवित्र आत्मा आप तक इस बात को वास्तविक रूप में व्यक्त करेगा जैसे कि यह होना चाहिए। अब अगर वह यदि इश्माइल और इसहाक एक साथ वारिस नहीं हो सकते थे, क्योंकि परमेश्वर की मूल योजना को एक परमेश्वर की एक अनुमोदक योजना, एक अनुमोदक तरीका जिसे परमेश्वर ने आशीषित किया था, मैं प्रतिस्थापित किया गया था, ना ही आध्यात्मिक कलीसिया आज संप्रदाय के साथ वारिस हो सकता है। संप्रदाय परमेश्वर उन्हें आशीर्वाद दिया जैसे उसने इश्माइल को किया, लेकिन आध्यात्मिक दूसरों के साथ वारिस नहीं होगा। ये सही है, वह होगा। कलीसिया संप्रदाय से बाहर आ रहा है। मसीह की एक दुल्हन निर्वाचित आएगी।
So we know that the bride is going to be called out of the church.
तो हम जानते हैं कि दुल्हन को कलीसिया से बाहर बुलाया जा रहा है, और आप आज में से बहुत लोग पहली बार सुन रहे हैं जेफरसनविल इंडियाना के परमेश्वर के एक नबी भाई जोसेफ ब्रैनम के ये शब्द, और मैं परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ कि आप इस पत्र को सुनने में सक्षम हैं।
Many of you today are hearing for the first time these words from Brother Joseph Branham, a prophet of God from Jeffersonville, Indiana. And I thank the Lord that you are able to hear the letter. Don't shut off the video. Wait and listen to the entire video.
वीडियो को बंद ना करें, बस प्रतीक्षा करें, पूरा वीडियो सुने, वचन के द्वारा उसका न्याय करें।
Judge him by the word. How many times he puts you back to the word, points you back to the word, the message, the messenger, and the Christ.
कितनी बार वो आपको वचन में वापस रखता है, आपको वापस वचन, संदेश, संदेशवाहक और मसीह की को और इंगित करता है।
That is the, the thing that Brother Joseph is known for, just reminding you of the word, the word, the word, the word. Hallelujah.
यही वो चीज़ है जिसके लिए भाई जोसेफ ब्रैनम जाने जाते हैं।
And he tells you where that word is coming from. It's coming through a prophet directly from God.
आपको वचन की याद दिला रहा है। वचन, वचन, वचन।
It's God's Voice speaking to you.
हालेलुया। और वह आपको बताता है कि वह वचन कहाँ से आ रहा है।
Thank the Lord for that.
यह आ रहा है, ये सीधे परमेश्वर की ओर से, नबी के माध्यम से आ रहा है।
Now here's the letter from Brother Joseph Branham. It's August 21st, 2021.
ये परमेश्वर की आवाज़ है जो आपसे और मुझसे बात कर रहा है, इसलिए हम प्रभु को धन्यवाद देते हैं।
Dear God's chosen bride, Father chose his bride before the foundation of the world.
अब ये रहे भाई जोसेफ ब्रैनम का पत्र 21 अगस्त 2021 है।
He wanted a bride that would reflect his very character.
प्रिय परमेश्वर की चुनी हुई दुल्हन, दुनिया की नींव से पहले पिता ने अपनी दुल्हन को चुना।
He wanted a bride that would attract his attention by keeping his word.
वो एक ऐसी दुल्हन चाहता था जो उसके चरित्र को प्रतिबिंबित करे।
A bride that would be so sold out to him and his promised word till the very man that was in him would be in them.
वो ऐसी दुल्हन चाहता था जो उसके वचन का पालन करके उसका ध्यान आकर्षित करे। एक दुल्हन जो उसके और उसके वादे किए हुए वचन के लिए इतनी बिक जाएगी जब तक कि उसमें जो मान था वह उनमें होगा।
They would be his same flesh, same bones, same spirit, same everything, just exactly built up till the two of them would become one.
वह उसका वही मांस, वही हड्डियाँ, वही आत्मा, वही सब कुछ होंगे।
He wanted to mold his very character in them, for she has to be just like him.
ठीक तब तक निर्मित होंगे जब तक कि वह दोनों एक ना हो जाए।
He wanted to mold his very character in them, for she has to be just like him.
वह उनमें अपने चरित्र को ढलाना चाहता था क्योंकि उसे उसके जैसा ही बनना था।
He has waited since he placed his first Adam and Eve on earth to restore his perfect bride.
जब से उसने अपना पहला आदम और हव्वा पृथ्वी पर रखा, तब से उसने अपनी सिद्ध दुल्हन का पुनर्स्थापित करने के लिए प्रतीक्षा की थी।
He has been brooding over her, bringing her back to her full manifestation, for they will be his spoken word bride.
वह उसके बारे में कोई सोच रहा था, उसे उसके पूर्ण अभिव्यक्ति में वापस ला रहा था क्योंकि ये उसकी बोली जाने वाली दुल्हन होगी।
When he saw her, he was so happy he finally had a bride that would not compromise on one word.
जब उसने उसे देखा तो वह बहुत खुश था।
A bride that would not even slightly doubt any of it, but take it just as it is.
आखिरकार उसके पास एक दुल्हन थी जो एक शब्द से समझौता नहीं करेगी, एक दुल्हन जो उसमें से किसी पर भी संदेह नहीं करेगी, लेकिन इसे वैसे ही लेगी जैसे वह है।
They would tell the world it needs no interpretation, for it is the pure voice of God. As he looked at his perfect little sweetheart wife, he was so proud of her, he just had to show her off.
वे दुनिया को बताएगी कि इस इसी किसी व्याख्या की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि यह परमेश्वर की शुद्ध वाणी है।
So he called unto his mighty seventh angel so he could have a preview of her.
जैसा ही उसने अपने उत्तम प्यारी पत्नी को देखा, उसे उस पर बहुत गर्व था। उसे बस उसे दिखावा करना था।
He wanted him to see her and show her off so he could tell her just how beautiful she was, so he could encourage her and let her know he knows just who she is.
इसलिए उसने अपने शक्तिशाली सातवें दूत को बुलाया ताकि वह उसका पूर्वदर्शन कर सके। वह चाहता था कि वह उसे देखे और उसे दिखावा करे ताकि वह उसे बता सके कि वो कितनी सुंदर थी।
So he took his angel and set him on a high place so he could preview her.
इसलिए वह उसे प्रोत्साहित कर सकता था और उसे बता सकता था कि वह जानता है कि वो कौन है।
As he looked, the Spirit of God spoke to him and said, There is the bride.
इसलिए उसने अपने दूत को ले लिया और उसे एक ऊँचे स्थान पर स्थापित किया ताकि वो उसका पूर्वदर्शन कर सके।
He looked and he saw you there. His heart was happy.
जब उसने देखा तो परमेश्वर के आत्मा ने उससे बात की और कहा, दुल्हन है।
Each one of you were dressed in your national garb from where you come Switzerland, Germany, around the world, every nation, real nice long hair, fixed,
उसने देखा और उसने तुम्हें वहाँ देखा, उसका दिल खुश हुआ। आप में से प्रत्येक ने अपने राष्ट्रीय परिधान पहना था जहाँ से आप आते हैं, स्विट्जरलैंड, जर्मनी, दुनिया भर में हर देश।
nice back, sleeves, and skirts down neatly,
असली अच्छे लंबे बाल पीछे तय किए हुए, लंबे बाजू और स्कर्ट में,
and you were all about to.
Onward, Christian soldiers, marching as to war.
और आप सब एक चलान की धुन में थे।
As he looked, he, we started marching right up into the skies.
आगे ईसाई सैनिक युद्ध के रूप में आगे बढ़ रहे थे।
We were the Word.
जैसा ही उसने देखा, हम सीधे आसमान की ओर
How that encourages our hearts today. We love you and your word, all that is in us.
बढ़ने लगे। हम वचन थे।
We believe every word.
धन्यवाद पिता, ये कैसे आज हमारे दिलों को प्रोत्साहित करता है।
This message fits us like a glove on a hand.
हम आपको और आपके वचन से प्यार करते हैं।
We want to be your perfect word.
जो हम में है, हम हर शब्द पर विश्वास करते हैं।
We know no other way to do that but to stay with your word, this stored up manna that you left for your bride to make herself ready.
ये संदेश हमें हाथ पर दस्ताना की तरह योग्य बैठता है। हम आपकी उत्तम वचन दुल्हन बनना चाहते हैं। हम ऐसा करने का कोई अन्य तरीका नहीं जानते हैं, लेकिन आपके वचन के साथ रहने के लिए ये संग्रहित मानना जिससे आपने अपनी दुल्हन के लिए तैयार करने के लिए छोड़ दिया था।
We see that time is at hand. The world is shaking underneath us with earthquakes. Your investigation angels are all around. The world is turned upside down.
हम देखते हैं कि समय अब नहीं रहा।
War, fighting, killing, viruses, and diseases everywhere.
भूकंप से दुनिया हमारे नीचे कांप रही है। आपके जांच पड़ताल करने वाले फरिश्ते चारों तरफ है।
The enemy is raging nonstop, trying to torment your bride.
दुनिया ऊपर नीचे हो गई है।
But your chosen sweetheart bride is steady, holding on to your word.
हर जगह युद्ध, लड़ाई, हत्या, विषाणु और बीमारियां। दुश्मन लगातार प्रकोप कर रहा है।
Help us, Father, not to get out.
आपकी दुल्हन को पीड़ा देने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आपकी चुनी हुई प्रिय पत्नी आपके वचन पर स्थिर है।
May we keep our eye on you and hold to your unchanging.
पिता, कदम से बाहर ना निकलने में हमारी मदद करें।
Increase our faith. Give us what we have need of.
हम आप पर नज़र रखें और आपके अपरिवर्तनीय हाथ को थामे रखें।
Come, be with your bride this Sunday.
हमारे विश्वास को बढ़ाएं।
Precious Heavenly Father, as we gather around your voice for the day that you speak, the choosing of a bride.
हमें यह दे जो हमें चाहिए। इस रविवार को दोपहर दो बजे जेफरसनविल समय पर अपनी दुल्हन के साथ आए, क्योंकि हम दिन के लिए आपकी आवाज़ के आसपास इकट्ठे होते हैं और सुनते हैं कि आप बोलते हैं, एक दुल्हन का चुना जाना।
65 dash 44 29 E. This is our prayer, Father. O God of heaven, have mercy upon a sinful world, a sinful people.
पैंसठ शून्य चार दो नौ ई।
Lord, as we are tonight, God, I'm trying to stand in the breach and ask for divine mercy that you speak into this crowd tonight and call your attention.
ये हमारी प्रार्थना है पिता। हे स्वर्ग के परमेश्वर, पापी संसार और पापी लोगों पर दया कर। प्रभु, जैसे हम आज रात्रि है, परमेश्वर, मैं इस बिछवाई में खड़ा होने का प्रयत्न कर रहा हूँ और दिव्य अनुग्रह मांगता हूँ कि प्रभु आज रात्रि इस सभा से बात करेंगे और अपनी दुल्हन का ध्यान आकर्षित करेंगे।
Lord, to march not by the sign of any creed, but by the sound of the of Grant, O God, let it be known this night thou art God and thy word is and solemnly in the face
प्रभु, किसी मत के चिन्ह के द्वारा आगे बढ़ने के लिए नहीं, परंतु यीशु मसीह के सुसमाचार के आवाज़ के द्वारा।
we call into
ओ परमेश्वर, ग्रहण कीजिए आज रात्रि उनके ये मालूम पड़े कि तू ही परमेश्वर है और तेरा वचन सत्य है, जबकि इन लोगों के सामने गंभीरता से हम इनका ध्यान तेरे वचन की ओर खींचते हैं।
of thy word. These Christians believe are
भाई जोसेफ ब्रैनम।
Unto my master
पढ़ने के लिए शास्त्र है उत्पत्ति अध्याय 24 12 से 12।
by the well of water.
सो वह कहने लगा कि हे मेरे स्वामी इब्राहिम के परमेश्वर यहोवा, आज मेरे कार्य को सिद्ध कर और मेरे स्वामी इब्राहिम पर करुणा कर। देख, मैं जल के इस सोते के पास खड़ा हूँ और नगरवासियों की बेटियाँ जल भरने के लिए निकली आती है। सो ऐसा होने दे कि जिस कन्या से मैं कहूँ कि अपना घड़ा मेरे ओर झुका दे कि मैं पीऊँ, और वह कहे कि लो पी ले, पीछे मैं तेरे ऊँटों को भी पिलाऊँगी। सो वही हो जिसे तूने आपके दास इसहाक के लिए ठहराया हो। इसी रीति से मैं जान लूँगा कि तूने मेरे स्वामी पर करुणा की है।
of we will gather together with Brother Joseph Branham at Branham Tabernacle.
फिर जिन सात स्वर्गदूतों के पास आया, सात पिछली विपत्तियों से भरे हुए सात कटोरे थे, उनमें से एक मेरे पास आया और मेरे साथ बैठकर बातें कर के कहा कि इधर आ, मैं तुझे दुल्हन अर्थात मेमने की पत्नी दिखाऊंगा।
Until next time, Lord willing, we are going to gather together around the world at 2 p.m. Jeffersonville time. On Sunday, August 22nd, 2021. Hallelujah. God bless you and shalom.
यह अगली बार तक ब्रैनम टेबर्नेकल में भाई जोसेफ ब्रैनम से एक साथ इकट्ठा होने वाले उकाबों का पत्र का समापन करता है। अगर परमेश्वर की इच्छा हो, हम रविवार को दोपहर दो बजे जेफरसनविल समय पर दुनिया भर से एक साथ इकट्ठे होने जा रहे हैं। 22 अगस्त 2021। हालेलुया। परमेश्वर आपको आशीष दे और शालोम।